आज की वीडियों हम देखेंगे expert system के विभिने applications के बारे में कौन-कौन से applications होते है expert system के तो इस परकार से आपको diagram में यहाँ पर chart दिखाई दे रहा है कुछ applications और उनके description के बारे में दिया गया है सबसे पहला है design domain दोमेंन जैसा कि हमने अभी देखा था खिक एक्सपर्ट system के विभिन्ने प्रकार की domaine के अंतरगत काम करता है डिजाइन दोमें हो गया medical domain हो गया one ещё मोनीटर्इंग उगया और process control system हो ता है यह knowledge domain हो गया या finance या commerce के अंतरगत तो विबिन्य प्रकार के डोमेने ये सब उनके application के अंतरगत आते हैं जैसे अगर हम बात करें design domain की तो design domain के अंदर camera lens design automobile design के लिए expert system का प्रयोग किया जाता है medical domain की अगर बात करते हैं तो diagnosis system का प्रयोग जो है expert system के द्वारा किया जाता है निदान प्रड करने की प्रक्रिया ये सभी काम expert system करते हैं monitoring system में भी इसका प्रयोग किया जाता है अब लोकन प्रडाली जिसे कहा गया है अब लोकन प्रडाली के साथ या निर्धारिद विवाहर के साथ data की तुलना करना जैसे कि लंबी petrolling pipe में रिषाओ की निगरानी रखना एक example लेते है monitoring system के लिए भी आप expert system का प्रयोग कर सकते हो हैं monitoring system expert का एक domain है इसके अलावा process control system controlling a physical process based on monitoring निगरानी के अदार पर एक सारीरिक प्रक्रिया को नियंतरत करना भी expert system का काम होता है knowledge domain finding out fault in vehicle computers वाहनों और computer में दोसां का पता करना ये काम भी expert system का होता है एक छोटा से example लेते हैं जैसे आपने दिखाओगा जैसे ही आप system को चालू करते हैं तो सबसे पहले जो booting process होती है booting process के दोरान system खुद सारी चीजों को चेक करता है और ये पता करता है कि computer में कौन-कौन से hardware connected है यदि keyboard या mouse उसमें connected नहीं है तो आपको एक error message सो कर देगा keyboard not found या mouse not found तो ये क्या कर रहा है वो post याने की power on self test कर रहा है वो खुद की जाच कर रहा है तो ये एक प्रकार का expert system ह जिसमें उसमें programming की गई है कि जैसे ही system on होता है जैसे ही उसको on होने की permission मिलती है वैसे ही वो सबसे पहला काम क्या करे अपने सभी parts को check करे अगला है finance और commerce detection of possible fraud suspicious transaction, stock market trading, airline scheduling, cargo scheduling याने की संभावे धोकादड़ी, संदिक दिलेंदे, stock market trading, airline scheduling, cargo scheduling का पता लगाने ये सभी काम expert system के माध्यम से आसानी से किये जा सकते हैं